नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है मेरे एक नए वीडियो में आज मैं दिखाऊंगा गोल किरियम कैसे बनाते हैं 100% गरेंटी के साथ वीडियो को फूरा दिखना नहीं तो समझ में नहीं आएगा मैंने यूटीब पर बहुत वीडियो देखा मिल्टिंग के मुझे समझ में नहीं आया मैंने आपको बहुत ही अच्छी से मिल्टिंग के वीडियो समझाऊंगा अगर आपके पास पूरे 24 करेंट गोल्ड है 100% गोल्ड है तो आप 910 मिली केरियम दे सकते है 10 ग्राम में 910 केरियम 10 ग्राम में 910 प्योर गोल्ड अगर है तो लेकिन हमारे यहां बहुरम पुर में जो गोल्ड मिलता है वो पूरे गोल्ड नहीं होते वो 99.50% होता है पूरे गोल्ड से थोड़ा कम होता है 10 ग्राम में 840 मिली कौपर मिलाते हैं सोने के काम के लिए आठ सो चालिस मिली 10 ग्राम में और सोल्डरिंग के लिए हमने 10 ग्राम में 800 मिली केरियाम देकर मिल्टिंग करते हैं 10 ग्राम में इस तरह एक ग्राम में हमने 80 मिली केरियाम देते हैं दो ग्राम में 160 मिली केरियाम देते हैं और जिसने नहीं किया वो जल्दी से सस्क्राइब कर ले ताकि मैं ऐसे वीडियो हर एक दिन के बाद जालता हूँ आज मैं आपको दो ग्राम हॉल मर्क बना के देखाऊंगा यह देखे यह गोल्ड है दो ग्राम यह केरियाम है 160 मिली देख लीजे मैंने कैसे करता हूँ यह देखे दो ग्राम गोल्ड इसे लेंब से हीटे रहो हूँ लाल हो जाए उसके बाद केरियाम दे देना यह सुआगा है सुने में सुआगा यह थोड़ा सा ठंटा होने के बाद यह कीरियाम दे देना नहीं तो बम के तरह फट जाएगा यह हलके हलके से हीटे ना हलके से हीटे ना यह थोड़ा है इसके बाद सुआगा देना यह थोड़ा सा ठंटा करके उठा लेना दोस्तों कैसे है अब लोग उमिद करता हूं अच्छे होंगे दोस्तों प्लीज मेरे चैलेंग को सब्सक्राइब कर लीजिए साथ में भी लाइक उनको दबा लीजिए ताकि मैं जब भी वीडियो डालू तुरंत आपके पास चला जाए दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक करना और स्यार करना और कमेंट जरू करना अच्छा लगे या बुरा लगे कमेंट जरू करना दोस्तों आप लोगों की सापोर्ट ही मेरी मोटिवेशन है दोस्तों वीडियो अभी तक देख रहे हो तो दिल से धन्यवाद है ऐसे ही साथ में रहना इसका वेट देख लेना दो गराम गोल्ड और एक सो साथ मिली केरियम दो गराम एक सो साथ हो गया है यह दिखी मेसन में डाल के हमने पात कर लिया है और इसे छोटा छोटा काट के हम सोल्डरिंग कटते हैं झाल कर दो वेगे बाल के दो किता हैं झाल कर दोटान के दोटारक ओप हैं झाल के दोटाएं झाल झाल थैंक्स फॉर वाचिंग हस्ती रहिए मुश्कुराती रहिए आपका दिन सुभो थैंक्यू